हेलो बच्चों, कैसे हैं आप, क्या हालचाल आपके? आज मेरे बच्चे Fundamental of Partnership की हमारी थर्ड क्लास है और पीछे की दो क्लासेज के अंदर में हम लोगों ने प्रॉफिट लॉस एप्रोप्रिएशन अकाउंट के बारे में बहुत ही बेहतर तरीके से सीखा, इन डेप्थ एनालिसिस किया, हर एक को समझा अकाउंट कैसे बनाते हैं, प्रॉफिट लॉस एप्रोप्रिएशन अकाउंट का ट्रांसफरिंग कैसे होता है, पार्टनरशिप डीड क्या होता है, इन सारी बातों को, चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट, आपका एप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट का मतलब क्या होता है, कौन सा आइटम किसमें लिखे जाते हैं, इन सारी बातों को और ये प्रॉफिट लॉस एप्रोप्रिएशन अकाउंट को जनरल एंट्री में कन्वर्ट कैसे करते हैं, वो सारी बातें मैंने पिछली क्लास तक आपको सिखाई। आज मेरे बच्चे हमारा जो अगला टॉपिक है <clears throat> इसी के अंदर में accounting of interest on loan to partner firm. अगर पार्टनर ने लोन दिया है फर्म को तो इसकी एग्जाम में अगर एंट्री आ जाए, क्योंकि हम लोगों ने पिछली क्लास तक इसके एंट्री को पास नहीं किया था, हम लोगों ने वहीं से एंट्री शुरू किया था कि प्रॉफिट जो आपका प्रॉफिट लॉस अकाउंट में है उसको एप्रोप्रिएशन में ट्रांसफर किया, वहां से डिस्ट्रीब्यूशन किया। तो एक तो हम ये सीखने वाले हैं accounting of rent to partner. अगर पार्टनर्स, क्योंकि सारी बातें पार्टनर से जुड़ी है ना बच्चे, एग्जाम में पूछ सकता है रेंट की अकाउंटिंग कैसे करेंगे हम लोग। उसके बाद computation of managers commission, <clears throat> manager को कमीशन देना है, मानता हूं कि मैनेजर को जो कमीशन पे करते हैं that comes in आपका प्रॉफिट लॉस अकाउंट, लेकिन वो कमीशन निकालने का आपका अकाउंटिंग कैसे होगा, उसकी एंट्री कैसे होगी, वो भी हमारे सिलेबस के अंदर हम सीखेंगे। और फिर हमारा फोर्थ एंड द इम्पोर्टेंट जो टॉपिक आपका होगा that is cases of computation of reserve. Reserve में जो अमाउंट आप ट्रांसफर करते हो वो रिजर्व का ट्रांसफरिंग का कैसे कैसे क्वेश्चन में बोल सकता है, सब देखेंगे। मैं चाहता हूं ना कि इसके बाद अभी जो पार्टनर्स कैपिटल बनाने के जो तरीके होते हैं वो सिखाने के बाद फिर बुक से मैं क्वेश्चन की प्रैक्टिस आपको कराऊंगा, ठीक है ना। तो अभी पहले पूरे कॉन्सेप्ट पे एंट्री करते हैं। आइए पहले हम स्टार्ट करते हैं accounting for interest on loan to firm. और इसके अंदर में आप स्टार्ट कीजिए मेरे साथ, यहाँ पे एग्जाम्पल ही चल रहा अभी। अभी आपके सारे जो काम अभी हम सीख रहे हैं वो सारे कॉन्सेप्ट बिल्डिंग क्वेश्चंस आपके हैं। अब मुझे याद नहीं है कि हमने पिछली क्लास में जो कॉन्सेप्ट बिल्डिंग क्वेश्चन था वो कितने तक किया था हमने। <coughs> I think पांच क्वेश्चन किया था हमने पिछली बार, थर्ड था आपका वो, फोर्थ फिफ्थ, पांच क्वेश्चन किया था। तो जो भी नंबर होगा उसको लिख लेना। मैं एग्जाम्पल नंबर सिक्स, यानी कि अभी हम कॉन्सेप्ट बिल्डिंग में ही चल रहे हैं। और मेरे बच्चे कॉन्सेप्ट बिल्डिंग में मैं जानबूझ के क्वेश्चन आपको लिखवाता हूँ, क्योंकि जब आप क्वेश्चन को लिखते हो ना मेरे साथ, तो आपका माइंड क्या करता है वहां पे बिल्कुल आपका फिट हो जाता है कि अच्छा इस वर्ड का क्या मतलब हो रहा है। आप शायद इसको फिल भी करते होंगे। और फिर जब बुक में आऊँगा, बुक में जब प्रैक्टिस कराऊंगा तो फिर क्वेश्चन क्यों लिखवाऊंगा। बट आइए ना एक बार यहाँ देखो क्या बता रहा है।
कहता है कि ड्यूरिंग, ड्यूरिंग 2023-24, इसका मतलब होता है जब भी अगर आपको ऐसा दिख जाए 23-24, तो समझ लेना कि मेरे बच्चे इसका मतलब है कि टाइम जो है ना वो शुरू हो रहा है फर्स्ट अप्रैल 2023 से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च 2024। इसका मतलब होता है, इसका मतलब होता है जिसको हम बोलते हैं अपना अकाउंटिंग ईयर आपका, ठीक है ना। तो यहाँ पे हमारे पास क्या है कि 23-24 कहता है कि on first April, on first April 2024, uh, 2023 firm, firm took a loan of, loan of rupees 5 lakhs <coughs> from, from a partner, from a partner. कहता है कि आपका यहाँ पे उसका नाम था mister X, from partner mister X, X partner में बच्चे, और उस एक्स से क्या क्या फर्म ने 5 लाख रुपए का लोन लिया। कहता है कि <coughs> interest is payable, interest is payable, interest is payable at the rate of <clears throat> मान लो कहता है कि 12% पर एनम, 12% पर एनम, 12% पर एनम। कहता है कि make entries, make entries for the year, for the year, for the year 23-24, 23-24 से मैं लोन से लेकर जितने सारी एंट्री होता है बताओ वो क्या हुआ होगा, है ना, वो एंट्री पूछ रहा है। पर बच्चे सॉल्यूशन में आप जब यहाँ पे जर्नल एंट्रीज आप पास करेंगे, journal entries in the books of firm, तो उस केस में पहले तो आप एक काम कीजिए, फर्स्ट अप्रैल 2023 जब आपने लोन लिया तो उस लोन की एंट्री कीजिए। अगर फर्म लोन लेगी मेरे बच्चे तो फर्म के पास क्या आएगा, पैसा आएगा। तो पैसा यानी कि कैश अकाउंट या बैंक अकाउंट कुछ भी डेबिट कर सकते हो, आपकी मर्जी, अकाउंट डेबिटेड। और इसके साथ साथ क्या जी, फर्म के ऊपर में एक लायबिलिटी आएगी पार्टनर्स लोन की, क्या है, एक्सेस लोन। तो मैं लिख दूंगा यहाँ पे loan, loan from X, loan from X account लिख सकते हैं, एक्सेस लोन अकाउंट लिख सकते हैं, कोई भी नाम लिखिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो 5 लाख रुपीज का आपने क्या किया यहाँ पे लोन लिया मेरे बच्चे, है ना। लोन, लोन, लोन रेज्ड, नरेशन लिख रहा हूँ मैं इसका, लोन रेज्ड फ्रॉम एक्स, हमने एक, हमने मतलब फर्म ने क्या किया, एक्स यानी कि पार्टनर से यहाँ पे लोन लिया। फिर बच्चे साल के एंड में यानी कि थर्टी फर्स्ट मार्च 24 को, यहाँ ध्यान देना, फर्म ने क्या करना है कि इनको इंटरेस्ट पे करना है। फर्म ने क्या करना है, इनको इंटरेस्ट पे करना है।
तो फर्म का मुझे बताओ कि इंटरेस्ट जो फर्म ने पे करना, फर्म का एक्सपेंस है कि रेवेन्यू है? सर एक्सपेंस है, तो एक्सपेंस पर हम क्या करते हैं, डेबिट करते हैं। यानी कि इंटरेस्ट ऑन लोन फर्म का क्या है, एक्सपेंस है, एक्सपेंस का बढ़ना डेबिट होता है, डेबिट होगा। और पता है बच्चों, जितना भी फर्म ने इंटरेस्ट देना है ना, फर्म ने जितना भी इंटरेस्ट देना है आपका एक्स के लोन के ऊपर में, वो सारा का सारा इंटरेस्ट जो होगा ना वो लोन में ही ऐड हो जाएगा। यानी कि आप यहाँ पे क्या कह देंगे, लोन फ्रॉम एक्स अकाउंट, यानी कि जिस नाम से आपने लोन की एंट्री की थी उसी नाम में हम क्या करेंगे, इस अमाउंट को ऐड कर देंगे। ठीक वैसे ही जैसे पिछली क्लास में पार्टनर को अगर हमें सैलरी देना है, पार्टनर को कमीशन देना है, पार्टनर को जो भी कुछ देना है, तो हम उसको डेबिट करते थे और पार्टनर्स के कैपिटल में ऐड करते थे क्योंकि वो कैपिटल से जुड़ा हुआ था। यहाँ पे हमारे पास क्या है जी, पार्टनर का लोन से जुड़ा है, तो जो भी लोन पे हम पे करेंगे लोन के अकाउंट में ऐड कर देंगे, है ना। तो ये लोन का अमाउंट में ऐड किया जा रहा है। Interest on loan account debited to loan account <coughs> कितना हो जाएगा, तो फाइव लैक्स पे ट्वेल्व परसेंट, और ध्यान रखना लोन साल के आपने स्टार्टिंग में लिया है तो पूरे साल का इंटरेस्ट, यानी कि फाइव लैक्स का ट्वेल्व परसेंट सिक्सटी थाउजेंड का आपका यहाँ पे इंटरेस्ट हो गया, सिक्सटी थाउजेंड का इंटरेस्ट, ठीक है ना। हम क्या करते हैं कि अगर पार्टनर जो है ना बच्चे, वो अगर कोई लोन देता है और उसको हमें कोई इंटरेस्ट पे, इंटरेस्ट देना होता है तो हम उसके लोन के अकाउंट में ही ऐड कर देते हैं। जब चाहे तो आप अपना वो पैसा, या तो हम क्या करेंगे कि लोन के साथ ही वो पैसा वापस कर देंगे, या जब भी आप कुछ पैसा विड्रॉ करेंगे तो हम लोन को कम करके पेमेंट करने की एंट्री कर देंगे। बट फिलहाल इंटरेस्ट ऑन लोन टू आपका लोन अकाउंट। इसके बाद साल के एंड में यानी कि थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी फोर को हम यहाँ पे क्या करेंगे, इंटरेस्ट ऑन लोन मेरे बच्चे एक्सपेंस है, बताइए ये एक्सपेंस को हम प्रॉफिट लॉस एप्रोप्रिएशन अकाउंट में दिखाते हैं या फिर हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में दिखाते हैं? सर इसको हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में दिखाते हैं। तो प्रॉफिट लॉस अकाउंट को डेबिट कीजिए and to interest on loan account. लीजिए हमारी एंट्री कंप्लीट हो गई, interest on loan account, interest on loan account कितना अमाउंट आपका हो गया, सिक्सटी थाउजेंड एंड सिक्सटी थाउजेंड। तो एंट्री हमारी कंप्लीट हो गई। <clears throat> आपको अगर नरेशन लिखना है तो being interest on loan provided और तीसरा interest on loan transfer to profit loss account, ये काम खत्म हो गया, तीन एंट्री बन गया, हमारा काम पूरा हो गया। एग्जाम में अगर मान लो कि आपसे एंट्रीज पूछ दे, दो नंबर के क्वेश्चन आ सकते हैं, तीन नंबर के आ सकते हैं, ये करेंगे। अगर वो कहता है कि भैया आप एक्सेज लोन यानी कि लोन फ्रॉम एक्स अकाउंट बनाइए, तो लोन फ्रॉम एक्स अकाउंट अगर हम बनाएंगे मेरे बच्चे तो हम क्या करने वाले हैं, ये देखिए हमारा अकाउंट, अकाउंट में हमने फर्स्ट अप्रैल को लोन लिया था, तो जिसका अकाउंट बनाते हैं वो क्रेडिट में है ना, <clears throat> अगर जिसका अकाउंट बनाते हैं वो क्रेडिट में है तो उसके अकाउंट में <laughs> पोस्टिंग क्या होगा, क्रेडिट साइड जाएगा, और नाम किसका लिखते हैं, ये आपका। तो हम लोग फर्स्ट अप्रैल को <coughs> यानी कि फर्स्ट फोर 23 को यहाँ पे बोलने वाले क्या जी, बाय, बाय आपका cash account, by cash account, है ना। अब ये तो चीज़ मुझे बताने का मतलब नहीं बनता क्योंकि आप बड़े बच्चे हैं, आप ऑलरेडी इलेवन क्लास पढ़ के आए हैं तो सब कुछ जानते हैं, फिर भी मैं समझा दे रहा हूँ। अगला interest on loan to loan account, है ना। अगेन अब हमें क्या करना है, लोन अकाउंट बनाना है, तो इंटरेस्ट <clears throat> और loan to loan, loan credit में है ना <coughs> सॉरी, तो लोन में इंटरेस्ट ऑन लोन को क्या कीजिए, ऐड कीजिए। साल के एंड में इंटरेस्ट प्रोवाइड होता है, तो थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी फोर को हम क्या बोलेंगे, बाय यहाँ पे इंटरेस्ट ऑन लोन, आपने कहा interest on loan account, interest on loan account. बताइए कितना अमाउंट हो गया, सिक्सटी थाउजेंड। क्या लोन में कुछ रिपेमेंट की बात कर रहा? नहीं सर, रिपेमेंट नहीं हुआ। अगर होता तो मैं बोलता कि loan to from X to cash account, payment करता, बट कुछ पेमेंट नहीं हुआ। तो साल के एंड में यानी कि थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी फोर को हम क्या बोल देंगे, टू बैलेंस सीडी, यानी कि कैरी डाउन। बताइए अब जो लोन फाइव लैक्स का था उसका लोन अब बढ़ के कितना हो चुका है, फाइव सिक्सटी का अमाउंट। तो आपने क्या करना है कि फाइव सिक्सटी का अमाउंट यहाँ पे आपको दिखा देना है, क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। मेरे लिए एंट्रीज इंपॉर्टेंट है और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि ये जानना कि जो इंटरेस्ट ऑन लोन होता है that we do not transfer to आपका partners capital account and we do not debit that amount to the profit loss appropriation account. It goes to profit loss account and from that it comes to the excess loan account, partners loan account. आपका कोई डाउट इसमें नहीं सर। तो एक तो आपका ये क्वेश्चन लिख लेंगे आप। दूसरा मेरे बच्चे एक एग्जाम्पल और दिखा देता हूँ मैं आपको यहाँ पे। एक एग्जाम्पल अब मैं यहीं पे मिटा देता हूँ, इसी को मिटा देता हूँ और एक एग्जाम्पल और दिखाता हूँ मैं आपको यहाँ पे। एग्जाम्पल नंबर लिखेंगे मेरे साथ सेवेंथ, सेवेंथ एग्जाम्पल, एग्जाम्पल सेवेंथ। और अगर आप कहें तो मैं इसको एक डायग्राम से दिखाने की कोशिश करूंगा, थोड़ी और क्लियरिटी आपको आ जाएगी। ये फर्स्ट अप्रैल 2023 है और ये कहता है मेरे बच्चे थर्टी फर्स्ट मार्च 2024, कुछ भी टाइम पीरियड हो सकता है, उसे कोई दिक्कत नहीं है। कहता है कि इस डेट पे यानी कि यहाँ साल के स्टार्टिंग में ये कहता है कि आपका एक्सेज लोन यानी कि एक्स का लोन यहाँ पे है मेरे बच्चे टू लैक्स रुपीज का, टू लैक्स रुपीज का। अब ये ओपनिंग बैलेंस है, ओपनिंग बैलेंस होने का मतलब कि लोन पहले लिया गया था, है ना। तो हमें लोन इस बार नहीं लिया, हमने लोन पहले से आपका है, ए, आपका टू लैक्स रुपीज का। और फिर कहता है आपका यहाँ पे, आ, इसके साथ रेट लिखा हुआ है, यहाँ पे रेट लिखा हुआ है, आ, ट्वेल्व परसेंट, आपका ट्वेल्व परसेंट लोन के साथ या किसी के साथ मेरे बच्चे अगर रेट लिखा है ना, यानी कि इस लोन पे इस रेट से हम क्या करेंगे, इंटरेस्ट पे करेंगे। ये एक हमारा ऑनर है, एक हमारा पार्टनर है, तो पार्टनर का लोन है जिसपे कि ट्वेल्व परसेंट के हिसाब से इंटरेस्ट पे करना है। बोलना, बोल रहा है कि बताओ क्या अकाउंटिंग होगा। आप एंट्रीज पास कर जाओगे, मुझे पता है। मैं बस आपको एग्जाम में अगर कह दे कि आप एक्सेस लोन अकाउंट यानी कि लोन फ्रॉम एक्स अकाउंट बनाइए, तो सिर्फ मैं इतना आपको बोलना चाहता हूं, इस बार सिर्फ इतना बोलना चाहता हूं कि साल के स्टार्टिंग में यानी कि फर्स्ट अप्रैल थ्री को अब आपको यहाँ लिखना है क्या जी, बाय बैलेंस बीडी, क्योंकि मेरे बच्चे लोन आपका पिछले साल से चलते आ रहा है। अगर लोन आपका पिछले साल से चलते आ रहा है तो एक्सेस लोन अकाउंट में ओपनिंग बैलेंस आपका यहाँ पे टू लैक्स रुपीज आएगा, यानी कि लोन लेने की हम एंट्री अब नहीं करेंगे क्योंकि पहले से है और एंट्री सिर्फ करंट ईयर का कर रहे हैं। साल के एंड में हम क्या करेंगे, thirty first March, thirty first March two thousand twenty four को आप बोलेंगे यहाँ पे क्या जी, by interest, interest on excess loan. अभी दिखाया था ना पिछला कि अगर लोन पे इंटरेस्ट है तो हम लोन में ही ऐड कर देते हैं कि भैया कितना हो जाएगा, तो टू लैक्स पे ट्वेल्व परसेंट बताओ एक साल का कितना हो गया, ट्वेंटी फोर थाउजेंड। ये लीजिए ट्वेंटी फोर थाउजेंड हो गया, यानी कि two lakh twenty four thousand का जो अमाउंट है that will become the closing balance. तो थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी फोर को आपने कहा टू बैलेंस सी डी और ये अमाउंट कितना हो गया two lakh and twenty four thousand का। टू ट्वेंटी फोर क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो गया, खत्म हो गई बात आपका। कोई डाउट इसके अंदर में नहीं सर। तो आप प्लीज कॉपी कीजिए। <clears throat> कॉन्सेप्ट बिल्डिंग क्वेश्चन में आपको मैं दिखा रहा हूँ कि किस तरीके से क्वेश्चन आपके निकल के आएंगे अगर लोन का हुआ तो। तो मैंने एंट्री भी आपको बता दी, लेजर भी बना दिया, काम पूरा हो गया। तो मेरे बच्चे पहला टॉपिक जो है आपका यानी कि accounting for interest loan to firm, इसका हमने कर लिया। बड़े बड़े क्वेश्चन में भी सारे पॉइंट्स इकट्ठा होगा, वहां पे हम दोबारा देखेंगे प्रैक्टिस करते समय, बट एंट्री आपको हमने बता दिया। Now come to accounting for rent to partners, rent. अब यहाँ थोड़ा समझने वाली बात होती है, अकाउंटिंग ये और भी नॉर्मल हो जाएगी। मैं सिक्स्थ एग्जाम्पल हुआ ना, अब मैं सेवेंथ एग्जाम्पल आपको दिखाता हूँ। सेवेंथ एग्जाम्पल मेरे बच्चे, सेवेंथ एग्जाम्पल लिखेंगे आप यहाँ पे एग्जाम्पल नंबर सेवन। एग्जाम्पल नंबर सेवन कहता है कि A has given his building, building on rent of rupees ten thousand per month to the firm, to the firm. पर बच्चे ए ने टेन थाउजेंड पर मंथ पे यहाँ पे कहता है कि फर्म को उसने अपनी प्रॉपर्टी यानी कि दिया है उसको रेंट पे आपका फर्म के लो जी आप यूज करो, ठीक है ना। कहता है यहाँ पे firm, firm paid, firm paid rent for eleven months, eleven months and for last month, जो बारहवां महीना है लास्ट मंथ, कहता है कि rent is, rent is still payable, अभी भी पे करना है। मतलब कि इलेवन मंथ्स का तो हमने फर्म ने रेंट ए को पे कर दिया, अभी एक महीने का रेंट पे करना बकाया है। बोलता है कि आपका make entries, make entries, make entries for, for the current year, for the current year. और मान लीजिए वो करंट ईयर आपका ठीक है, फॉर द करंट ईयर, बोलता है कि बताओ क्या करेंगे। ये सिंपल एंट्री मेरे बच्चे।
ये सब वो टॉपिक है <coughs> जो आपको पता नहीं होगा तो दिक्कत है, और पता है तो फिर तो बहुत बच्चे, क्योंकि इलेवेंथ क्लास का टॉपिक आपका है। रेंट पे, रेंट, रेंट, रेंट फर्म का क्या एक्सपेंस है, तो एक्सपेंस पे करने का एंट्री आपको पता है, जो बकाया उसका एंट्री पका पता आपको। बताइए सॉल्यूशन में अगर हम यहाँ पे जर्नल एंट्रीज पास करते हैं, journal entries in the book of firm, sir partner के बुक में क्यों नहीं? अरे बदमाश, हम लोग सारी एंट्री फर्म यानी कि एक अकाउंटिंग ऑफ फर्म कंपनी के लिए पढ़ते हैं, फर्म के लिए, कंपनी के लिए, आदमी के लिए नहीं, तो फर्म के एंगल से बात करेंगे। फर्म ने, फर्म ने क्या किया, रेंट पे, रेंट पे एक प्रॉपर्टी लिया है, टेन थाउजेंड पर मंथ उसका रेंट है। तो मुझे बताइए कि अब जो टेन थाउजेंड पर मंथ है तो टेन थाउजेंड इंटू ट्वेल्व कितना हो गया, वन ट्वेंटी हुआ ना। उस वन ट्वेंटी में फर्म ने एक और रेंट आपका इलेवन मंथ्स का पे कर दिया है। जनरली क्या होता है कि जो रेंट होता है ना वो हम इकट्ठा नहीं करते, वो हर एक महीने का हम पार्टनर को देते रहते हैं, जैसे हम बाहर वाले लोगों को देते हैं हम पार्टनर को भी देते रहते हैं, जनरली ऐसा होता है। तो ठीक है, फर्म क्या बोलेगी कि भैया हमारा एक्सपेंस हो गया, rent account debited, rent account debited है ना, हमारा रेंट कितना एक्सपेंस हो गया जी, वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। एक साल का रेंट कितना हो गया, आपने कहा टेन थाउजेंड के हिसाब से ट्वेल्व मंथ्स का रेंट कितना हो गया, वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। इसमें कोई डाउट आपको नहीं सर। लेकिन मेरे बच्चे वन ट्वेंटी में जरा बताओ फर्म ने रेंट कितना पे कर दिया है, टू कैश अकाउंट। आप to cash account, to bank account कुछ भी कर सकते हो, कितना पे कर दिया, वो कहता है कि सर टेन थाउजेंड के हिसाब से इलेवन मंथ्स का हमने रेंट पे कर दिया, यानी कि one lakh ten thousand rupees का अमाउंट आपका, वन टेन का अमाउंट, ठीक है, ये भी हो गया आपका। और वन मंथ्स का मेरे बच्चे रेंट अभी पे करना बकाया है, तो जो वन मंथ्स का रेंट पे करना बकाया है उसको हम क्या बोलते हैं, to outstanding rent account, outstanding rent account ten thousand का अमाउंट। पता आपको ना, एक्सपेंसेस जब रेंट जैसे होते हैं तो रेंट सैलरी में हम क्या हम लिखते हैं आउटस्टैंडिंग। कुछ कुछ बुक्स में हमने देखा है कि यहाँ पे बोलता है to rent payable account, meaning same है, आप जानते हैं बड़े बच्चे हैं, आउटस्टैंडिंग रेंट कह दो या रेंट पेबल कह दो, दोनों का मीनिंग सेम है, है ना। तो आउटस्टैंडिंग रेंट कितना हो गया आपका टेन थाउजेंड के हिसाब से एक महीने का रेंट जो बकाया आपका है। तो मुझे बताओ, मुझे बताओ कि एक्सपेंस हमारा यहाँ पे देखा, बताओ कितना हो गया इस साल का एक्सपेंस कितना हो गया, वन ट्वेंटी। एक्सपेंस तो वन ट्वेंटी हुआ ना, क्योंकि एक्सपेंस का मतलब होता है पे करो चाहे पे ना करो, जितने का बेनिफिट आपने करंट ईयर में ले लिया हम उसको एक्सपेंस बोलते हैं। तो बच्चे एक्सपेंस आपका कितना हो गया, वन ट्वेंटी आपका। अगर जर्नल एंट्री पास करने में तनिक भी देर होता है, थोड़ी भी परेशानी होती है, तो जर्नल एंट्री की मेरी क्लास कई सारी यूट्यूब पे है। एक जर्नल एंट्री का मैंने राम मतलब कि एक समरी भी यूट्यूब पे डाला हुआ है, आप उसको भी देखेंगे तो भी सारी बातें समझ में आ जाएंगी। तो मैं अब वहाँ नहीं जाता क्योंकि अब बड़े बच्चे हैं। तो हमने सिंपली क्या बोला, being, being rent, rent पेड एंड पेबल। अच्छा बीइंग तो अब आप नहीं लिखते हो तो सिंपली रेंट, रेंट टू क्या नाम उसका, ए ना, पार्टनर का नाम क्या था, A, rent to mister A recognised. हमने क्या किया, रेंट को एक्सपेंस के रूप में यहाँ रिकॉग्नाइज कर लिया आपका, ठीक है ना। और अगली एंट्री में ये रेंट हमारा कहाँ जाता है, प्रॉफिट लॉस अकाउंट में या प्रॉफिट लॉस एप्रोप्रिएशन अकाउंट में? सर ये प्रॉफिट लॉस अकाउंट में जाता है, तो आप प्रॉफिट लॉस अकाउंट डेबिट कर देंगे और वहाँ पे इस रेंट को ट्रांसफर कर देंगे, यानी कि टू रेंट अकाउंट। आप जानते हो ना, एक साल में जितने भी आपके एक्सपेंसेज होते हैं, चाहे पे हुआ चाहे पे नहीं हुआ, अगर एक साल के जितने भी एक्सपेंस है वो साल के एंड में हम क्या करते हैं, अपने प्रॉफिट लॉस में ट्रांसफर करते हैं। अगर खर्चे ट्रेडिंग के तो ट्रेडिंग अकाउंट में, प्रॉफिट तो प्रॉफिट लॉस में हमने ट्रांसफर कर दिया आपका rent rent transfer to profit loss account, to profit loss account. ये हो गया हमारा काम, रेंट की भी एंट्री मैंने सिखा दी, ठीक है ना। कुछ कुछ बुक्स में जो आपके स्कूल में चलते होंगे ये दोनों एंट्री अलग अलग बता देंगे। वो एक एंट्री बोलेंगे rent account debited to cash account 1,10,000, फिर दूसरी entry rent account debited to outstanding rent account 10,000, meaning same हुआ। दो एंट्री करो एक एंट्री करो, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। सर हम एग्जाम में कितनी एंट्री करें, आपकी मर्जी है, एक करो तब भी पूरे मार्क्स मिलेंगे, दो करो तो भी पूरे मार्क्स मिलेंगे, इसकी बात कर रहे हैं, आपकी मर्जी है। ये एंट्री तो करना ही करना क्योंकि हम उसी के बारे में सीख रहे हैं, ठीक है ना। <clears throat> तो मैंने क्या किया आपको ये भी बात बता दी। मैं हैरान हूँ आज हो क्या रहा है, इतनी जल्दी जल्दी टॉपिक्स हमारे कैसे खत्म होते जा रहे हैं, क्योंकि कुछ है नहीं मेरे बच्चे यहाँ पे, कुछ है नहीं आपका। अब आइए जरा <clears throat> एक टॉपिक आपका मैनेजर्स कमीशन। मैं ना ये मैनेजर्स कमीशन को लेकर बहुत आराम से थोड़ा सा समय लेकर आपको समझाना चाहता हूँ। पर बच्चे एग्जाम में, एग्जाम में ये मैनेजर्स कमीशन या पार्टनर्स को ही कमीशन देने की बात क्यों ना कर दे। पार्टनर्स कमीशन, कोई भी कमीशन किसी को भी देना है तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि एक्चुअली कमीशन को देते समय वो कैसे कैसे सेंटेंस यूज कर सकता है, कौन कौन सी बातें कर सकता है, जिन बातों को बहुत ध्यान से हमें यहाँ पे रखना होगा, ठीक है ना। तो आइए पहले मैं एक काम करता हूँ, मैनेजर्स कमीशन को लेकर चलता हूँ। हमारे दो टॉपिक खत्म हो गए विथ एग्जाम्पल नंबर 7। अब आइए एग्जाम्पल नंबर 8 और लिखेंगे यहाँ पे, हेडिंग डालेंगे computation of, computation of managers commission. चलो आज हम पहले मैनेजर्स की बात कर लें, है ना। पार्टनर्स को जो कमीशन देना होगा हम उसको अलग से डिस्कस कर लेंगे ताकि अब कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। आप जानते हैं कि अगर हम कोई मैनेजर को कमीशन दे रहे हैं मेरे बच्चे, वो भी हमारा क्या होता है, एक्सपेंस होता है, है ना। और एक्सपेंस हमारे कहाँ जाते हैं, प्रॉफिट लॉस अकाउंट में, ठीक है। तो अब देखो एग्जाम में इसमें कैसे बोल सकता है, हमारे कितने एग्जाम्पल हुए थे, 7 ना, हमारे 7 एग्जाम्पल हुए थे ना, ये सर। 8th एग्जाम्पल लिखिए आप यहाँ पे, 8th एग्जाम्पल, एग्जाम्पल नंबर 8 लिखेंगे आप यहाँ पे, 8 नंबर कहता है कि आपका Manager, manager is entitled, entitled to a commission, to a commission, commission of ten percent, ten percent on sales, on sales आपका। और क्वेश्चन में आपको बता रहा है कि जो हमारा टोटल सेल्स है, टोटल जो हमने सेल्स किया है वो कहता है कि रुपीज फिफ्टी लैक्स का अमाउंट है, फिफ्टी लैक्स का अमाउंट आपका, ठीक है ना बच्चे। बोलता है कि बताओ इसकी एंट्री क्या होगी। देखो अगर हमें इसकी एंट्री पास करना हो आंसर में, सॉल्यूशन में, अगर हमें इसकी जनरल एंट्रीज पास करना है तो आप मुझे बताइए कि मैनेजर को आप कमीशन दे रहे हो तो मैनेजर कमीशन फर्म का एक्सपेंस है कि रेवेन्यू है? सर एक्सपेंस है, तो हम क्या करेंगे, मैनेजर्स कमीशन यानी कि एक्सपेंस को हम यहाँ पे डेबिट करेंगे। मैनेजर्स कमीशन यानी कि एक्सपेंस को क्या करेंगे, हम यहाँ पे डेबिट करेंगे, अकाउंट डेबिटेड। और ये जो मैनेजर्स कमीशन है मेरे बच्चे, ये आपका डेबिट किया। एंड टू, टू मुझे बताइए कि मैनेजर का कमीशन हमें, हमने दे दिया कि देना है? अभी आपका आपने कमीशन दे दिया कि देना है? अगर दे दिया होता तो बोलता कि कमीशन पेड, हमने पे कर दिया। अगर दे दिया होता तो वो कहता कि एंटाइटल्ड है, मतलब हमें अभी देना है उसको, तो ठीक है, अगर देना है तो लायबिलिटी बन गया ना, हम बोलेंगे to outstanding, outstanding managers commission आपका। अगर हम दे दिए होते, उसको पे कर दिए होते मेरे बच्चे, तो हम यहाँ पे कहते टू कैश या टू बैंक। लेकिन अभी देना है तो आप बोले कि यहाँ पे मैनेजर्स, ये हमने एंट्री किया मैनेजर्स कमीशन देने का मतलब ड्यू करने का, कमीशन ड्यू किया मेरे बच्चे, ये हमने ड्यू किया। अगली एंट्री में क्या कीजिए, कोई बात नहीं, पे कर दिया चाहे पे नहीं किया, क्या फर्क पड़ता है। इस मैनेजर्स कमीशन को हम कहाँ ट्रांसफर करते हैं, प्रॉफिट लॉस अकाउंट में। तो साल के एंड में आप एक एंट्री पास करेंगे, profit loss account debited to managers commission account, है ना। ये सारी बातें अभी हम जब आगे बढ़ेंगे तो बड़े-बड़े क्वेश्चन में आपके इकट्ठे हो जाएंगे, जहां पे हमें सारे अकाउंट बनाने होंगे। तो क्या फर्क पड़ता है, फाइव, फिफ्टी लैक्स का टेन परसेंट कितना होता है, फाइव लैक्स रुपीज। तो आपने क्या किया, फाइव लैक्स रुपीज से आपने यहाँ पे एंट्री की और फाइव लैक्स रुपीज से हमने क्या किया, यहाँ पे एंट्री पास किया, और इस तरीके से हमारा काम यहाँ पे ख़त्म हो गया। दो एंट्री करना था, आपने किया, आपका commission, managers commission transfer to profit loss account, commission आपका transfer to profit loss account. होगी बात, यहाँ पे कोई दिक्कत आपको नहीं सर। मैनेजर कमीशन किस पे निकालना है, कैसे निकालना है, भाई बहुत सारे चर्चे होने मेरे बच्चे, बहुत सारे चर्चे होने, बहुत सारी बातें होनी है, उन सारी बातों को मैं करूंगा, आपके साथ ही करूंगा, आप चिंता ना करो, लेकिन थोड़ा समय दो, क्योंकि अब इसका कॉन्सेप्ट मुझे पहले समझाना था कि कैसे वो प्रॉफिट लॉस में ट्रांसफर करने की एंट्री हो रही है।
बाकी ये कैसे किस किस के ऊपर मैं बोल सकता है, कैसे कैसे, वो सारा चर्चा मैं क्या करूंगा अगली बार आपसे करूंगा आगे फुल फ्लेज क्वेश्चन में, बट ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाना चाहिए। कोई डाउट इसके अंदर में नहीं सर। ओह ये क्या हुआ, हम लोगों ने आपके जो तीन केसेस थे मेरे बच्चे, इनको तो बहुत आसानी से खत्म कर लिया। नाउ द मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका टॉपिक आज की क्लास का, यानी कि फोर्थ टॉपिक आपका, लिख लो आप यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट, क्योंकि मेरे बच्चे एग्जाम में जब क्वेश्चन आपके आएंगे और कहेगा कि रिजर्व में इतने पैसे ट्रांसफर करो, तो वहां पे कई तरीके से क्वेश्चन बोल सकता है, कई तरीके से। और हमें बिल्कुल ध्यान से लैंग्वेज को समझना होता है कि आखिर वो जो आपका <clears throat> ये रिजर्व निकालना है वो किस के ऊपर बोल रहा है, कैसे बोल रहा है, और उसको समझ के हमें एंट्री करना होता है। वो क्या-क्या बोल सकता है, कैसे कैसे बोल सकता है। आइए मैं फोर्थ यानी कि कंप्यूटेशन ऑफ रिजर्व के अंदर में इसके बारे में आपको समझाऊं। और आप बिल्कुल नया पेज लीजिए, बिल्कुल नया पेज, जितना भी पेज यहाँ बच गया हम मुझे नहीं चाहिए, मुझे बिल्कुल नए पेज पे आना होगा और हेडिंग लिखना होगा यहाँ पे computation of, computation of, computation of reserve. Reserve का जो अमाउंट होगा उसको कंप्यूट करने की सारी बात है, ठीक है ना। एक्चुअली इसको रिजर्व में, रिजर्व में कितना पैसा ट्रांसफर करना है, जनरली तीन तरीके से क्वेश्चन बनता है, जनरली तीन तरीके से। वो तीन तरीके क्या होगा मेरे बच्चे बाद में, पहले मैं चाहता हूं कि एक क्वेश्चन मैं आपको कराऊं यहाँ पे, अभी तक जितना हमने किया एट्थ एग्जाम्पल हुआ ना, नाइन्थ एग्जाम्पल इसी टॉपिक में आप लिखिए मेरे साथ, कॉन्सेप्ट बिल्डिंग क्वेश्चन चल रहा है मेरे बच्चे। अभी हम लोग क्या कर रहे हैं, we are doing concept building questions, और इस कॉन्सेप्ट बिल्डिंग क्वेश्चन के अंदर में आप यहाँ पे हमारे साथ क्या कर रहे हो, नाइन्थ क्वेश्चन आपका। तो हम नाइन्थ क्वेश्चन पे आ रहे हैं, एग्जाम्पल नंबर नाइन्थ आपका। अभी आप बुक को मत देखना, आप, आप, आप अगर मेरे पेड स्टूडेंट्स हैं तो मेरा, मेरी जो बुक है, अगर किसी कोई आप अपना, अ, इसको चैनल पे देख रहे हैं तो भी मेरे बच्चे अभी किसी बुक को मत देखना, थोड़ा सा समय दो ना, थोड़ा सा भी दो तीन क्लास मुझे और गुजारने दो, आपके कॉन्सेप्ट को बहुत बेहतर करने दो, फिर आप तो दुनिया का कोई भी क्वेश्चन करो या कहीं कोई दिक्कत नहीं है, अपने आप करना शुरू कर दोगे, मेरे रिक्वायरमेंट भी नहीं आएगी। लेकिन पहले आइए नाइन्थ नंबर पे, मैं आपको रिजर्व को लेकर यहाँ पे समझाना चाहता हूँ। सुनिए मेरी बात, यहाँ पे रिजर्व को लेकर एक क्वेश्चन बनाते पहले। कहता है यहाँ पे कि मान लो एक्स एंड वाई दो पार्टनर्स है, मेरे साथ एक क्वेश्चन लिखेंगे। इनका कैपिटल है मेरे बच्चे यहाँ पे, कैपिटल जिसका ओपनिंग बैलेंस दिया हुआ है, ओपनिंग बैलेंस ये कहता है आपका ओपनिंग बैलेंस में इनका कैपिटल सिक्स लैक्स रुपीज का है और इनका कैपिटल कहता है कि टू लैक्स रुपीज का है, है ना। तो ये कैपिटल आपका है six lakhs and two lakhs rupees आपका, सिक्स एंड टू कैपिटल का दिया हुआ है।
फिर मेरे बच्चे कहता है क्वेश्चन के अंदर में ड्राइंग, सारी बातें आप लिखेंगे मेरे साथ आज तो ड्राइंग्स मैं सारे कॉन्सेप्ट इकट्ठा करने वाला हूँ। यहाँ पे इनका ड्राइंग्स कहता है कि टू लैक्स रुपीज़ का अमाउंट है और इनका ड्राइंग्स मान लीजिए आपका यहाँ पे वन लाख रुपीज़ का अमाउंट है। फिर लोन भी लो, लो यहाँ पे लोन भी एक्स एंड वाई ने फर्म को दिया है। एक्स ने जो लोन दिया है मेरे बच्चे, ये कहता है कि फिफ्टी थाउजेंड का अमाउंट है, फिफ्टी थाउजेंड का, और इनका लोन कुछ भी नहीं है, <clears throat> कुछ भी लोन नहीं आपके यहाँ पे, ठीक है ना। कहता है यहाँ पे क्वेश्चन में net profit, net profit question आपको बता रहा है, net profit without, without considering, considering, without considering the following adjustments, the following, the following adjustments, वो कौन कौन से हैं, है ना, वो, अ, एडजस्टमेंट्स कहता है कि यहाँ पे आपका for the year, for the year, for the year आपका कहता है <clears throat> कि रुपीज, रुपीज मान लीजिए यहाँ पे कितना ले लूँ, तो नेट प्रॉफिट कहता है without considering the following adjustments <clears throat> for the year rupees ले लीजिए यहाँ पे सेवन लैक्स, चलो सात लाख रुपए का अमाउंट यहाँ पे बता रहा है। अब वो एडजस्टमेंट्स कौन है आपको बता रहा है, नंबर वन लिखेंगे यहाँ पे, कहता है कि interest on capital, interest on capital, capital will be allowed, will be allowed, will be allowed at the rate of, ये ले लीजिए आपका ट्वेल्व परसेंट पर एनम, ट्वेल्व परसेंट के हिसाब से, ठीक है। नंबर टू लिखेंगे interest on drawings, interest on drawings, interest on drawings will be charged. आपको साथ साथ लिखना है मेरे बच्चे, साथ साथ लिखना है। बिलीव कीजिए जितने क्वेश्चन हम लोग क्लास में अभी कर रहे हैं, आपके जो मेन सिलेबस आपका है ना, जो बुक से मैं क्वेश्चन कराऊंगा उसका सेवेंटी परसेंट एटी परसेंट यहीं पे खत्म हो जा रहा है। फिर वहां दिखाऊंगा देखो ये आपको ऑलरेडी पहले से आता है, है ना। तो आप लिखिए मेरे साथ, interest on drawings will be charge at the rate of, यहाँ पे हमने कह दिया टेन परसेंट, और मैंने इसके आगे पर एनम नहीं लगाया क्योंकि पर एनम लगाने से क्या होगा, वो अभी केस अभी आगे आएगा जहाँ पे इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स के बारे में डिटेल में समझाऊंगा। तो जब भी टेन परसेंट लिख देना कहीं भी तो समझ लेना कि फ्लैट आपको चार्ज कर देना है बस। तीसरा लिखिए आप यहाँ पे, थर्ड लिखेंगे interest on loan, interest on loan, loan will be allowed, will be allowed. Partners ने जो लोन दिया है उस पर हम इंटरेस्ट देंगे और वो कहता है कि एट द रेट ऑफ मान लो फाइव परसेंट आपका पर एनम, फाइव परसेंट पर एनम। हमेशा डेट ऑफ लोन आपको ना बताए ना कि कब दिया, तो आप ये हमेशा एज्यूम करना कि दिस इज ओपनिंग बैलेंस आपका, ये ओपनिंग है, हमेशा यही मानना आप यहाँ पे, ठीक है ना, हमेशा। सर ड्राइंग्स को ना बताए कि कब दिया क्या, तो फिर क्या करेंगे, अभी वो चक्कर ही नहीं बचे, हमने ड्राइंग्स का अमाउंट दिया और लिख दिया फ्लैट, तो फिर उस डेट मतलब ही नहीं बनता, आपको फ्लैट चार्ज करना है। उस केस को आगे समझाऊंगा, लेकिन इंटरेस्ट लोन आपका यहाँ पे हो गया।
फोर्थ पॉइंट लिखेंगे आप यहाँ पे, फोर्थ पॉइंट लिखेंगे। फोर्थ पॉइंट कहता है, फोर्थ पॉइंट में रेंट, या फिर छोड़ दो आप यहाँ पे लिखो, आ, commission, commission to, to mister X, mister X को कमीशन देना है ऑफ रुपीज, कहता है कि फिफ्टी थाउजेंड, फिफ्टी थाउजेंड का मेरे बच्चे हमें कमीशन भी देना है। फिफ्थ कहता है, फिफ्थ कहता है यहाँ पे कि ट्रांसफर, ट्रांसफर, आप ट्रांसफर, अ, टेन परसेंट, टेन परसेंट, ध्यान से देखो मैं क्या लिख रहा हूं, of net profit, ten percent of net profit to general reserve, to general reserve account. General reserve account में कहता है कि ten percent of net profit आपको ट्रांसफर करना है, ठीक है ना। और इसके बाद सिक्स में आपको कहता है बच्चे कि profit sharing ratio, profit sharing ratio partners के बीच में जो है, सर हमेशा क्या दो ही पार्टनर होंगे? नहीं बच्चे, ये तीन चार पांच कुछ भी हो सकते हैं। एग्जाम में जो क्वेश्चन आएगा जनरली दो का आएगा या तीन का आएगा, क्योंकि इससे ज़्यादा कोई मतलब बनता नहीं है, वो चीज़ लेंदी होते चला जाएगा। हम तीन वाला भी करेंगे, अब चिंता ना करें। प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो कहता है, मान लो यहाँ पे आपका ले लेता हूँ इस बार टू इज टू थ्री है ना, टू इज टू थ्री। वो कहता है कि प्रिपेयर, ये कहता है कि prepare, prepare profit and loss appropriation account. हमें प्रॉफिट लॉस एप्रोप्रिएशन अकाउंट बनाना है। मुझे एक्चुअली रिजर्व जो अमाउंट ट्रांसफर करना है आपको, उस रिजर्व के ऊपर में कितने सारे केसेज बन सकते हैं, क्या-क्या बन सकता है, वो सारी बातें मुझे आपको समझानी है और कुछ भी नहीं मेरे बच्चे। तो आपका एक काम करो, नाइन्थ में स्टार्ट कीजिए मेरे साथ यहाँ पे सोल्यूशन, एंड इस सोल्यूशन में आप मेरे साथ बनाएंगे profit and loss appropriation account. बिल्कुल आप मेरे साथ स्पीड अप होइए, क्योंकि मैं जानता हूं कि अभी, अभी हमने क्वेश्चन को सॉल्व किया नहीं है, बट बातें आपके दिमाग में बैठ चुकी हैं। आप चीज़ों को मुझसे, मुझे कराने के पहले ही आप समझ चुके हैं कि यहाँ पे क्या होने वाला है। आप आइए मेरे साथ, यहाँ पे हम लिखते हैं बाय नेट प्रॉफिट या फिर by profit and loss account, आपकी मर्जी, कहीं कोई दिक्कत नहीं, दोनों में से कुछ भी लिख सकते हैं। और वहाँ पे अमाउंट कितना आएगा मेरे बच्चे, इसके लिए आपको वर्किंग नोट्स नंबर वन में आना होगा। क्वेश्चन के अंदर में आपको जो नेट प्रॉफिट दिया हुआ है वो अमाउंट कितना बता रहा है, लिख देता हूँ गिवन, गिवन मतलब जो क्वेश्चन में आपको दिया हुआ है दैट इज सेवन लैक्स का अमाउंट। क्या वो सेवन लैक्स का अमाउंट आंख बंद करके मैं उसको यहां लिख दूं? नहीं सर, नहीं लिखना आंख बंद करके। क्यों नहीं लिखना? क्योंकि जो सेवन लैक्स का मेरे बच्चे प्रॉफिट है उसमें चेक करो कुछ ऐसा तो नहीं है जो आपका प्रॉफिट लॉस अकाउंट में जाता है और अभी तक हमने उसको माइनस नहीं किया। कहता है भैया इनको एडजस्ट नहीं किया गया, उनमें से क्या दिखाई दिया आपको? Interest on loan, interest on loan आपका।
तो इंटरेस्ट ऑन लोन कहाँ जाता है बच्चे? प्रॉफिट लॉस अकाउंट में। That never comes to profit loss appropriation account. तो हमें क्या करना होगा, इस प्रॉफिट जो क्वेश्चन में दिया हुआ है उसमें पहले माइनस करना होगा आपको इंटरेस्ट ऑन लोन, क्योंकि इंटरेस्ट ऑन लोन कहाँ जाता है? प्रॉफिट लॉस अकाउंट में, वो चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट होता है। तो लोन का अमाउंट कितना मेरे बच्चे? फिफ्टी थाउजेंड। फिफ्टी थाउजेंड पे रेट ऑफ इंटरेस्ट क्वेश्चन में कितना बता रहा है आपको यहाँ पे? फाइव परसेंट। तो आप फाइव परसेंट के हिसाब से अमाउंट कितना आ गया? आ, ये आ गया आपका यहाँ पे twenty five hundred rupees, two thousand five hundred, है ना। तो जरा बताओ कि आपका नेट प्रॉफिट, आपका नेट प्रॉफिट जो ट्रांसफर्ड किया जाएगा, transfer to profit and loss appropriation account, वो अमाउंट कितना निकल के आ गया? Six lakh ninety seven thousand and five hundred rupees का अमाउंट आपका, six lakh ninety seven thousand and five hundred rupees. तो मेरे बच्चे आप ना ये six lakh ninety seven thousand and five hundred के अमाउंट को आप यहाँ पर रिकॉर्ड कीजिए। कोई डाउट इसके अंदर में? नहीं सर, कहीं कोई डाउट हो ही नहीं सकता। यू हैव इमेंस, मतलब कि क्या बोलूं मैं, संसार का, संसार में जितने भी बाकी दुनिया में लोग हैं ना, उनके माइंड को मैं एक तरफ कर दूं और सिर्फ आपके माइंड को एक तरफ कर दूं, और दोनों के माइंड के, दोनों के खोपड़ी को फोड़ के, मतलब दुनिया में बाकी जितने लोग हैं सबकी खोपड़ी फोड़ दूं, आपकी खोपड़ी फोड़ दूं, और दोनों के खोपड़ी को लेकर अगर मैं स्टडी करूं ना, तो इनसे लाख करोड़ गुना ज्यादा सबका मिला दो तब भी आपका माइंड शार्प हो चुका है, आपके अंदर में वो शक्ति आ चुकी है, आप उतने शक्तिशाली हो चुके हैं। आप एक बार मेरे बच्चे, एक बार आप छत पे जाओ और छत पे जाकर आप धूप में खड़े हो जाओ और देखो जरा कि वो सूरज भगवान जो हमारे सूर्य भगवान, उनकी रोशनी ज्यादा निकल के आ रही है कि आपकी रोशनी ज्यादा निकल के आ रही है। आपके शरीर से, आपके चेहरे से एक ऐसा तेज निकल रहा है, एक ऐसा प्रकाश निकल रहा है कि सूर्य भगवान जो है ना वो भी शर्मा रहे होंगे। और आप देखोगे कि जैसे ही आप ऊपर में गए वो अंदर चले जाएंगे बादल के अंदर में, और फिर जो प्रकाश, फिर जो आपको दिन नजर आएगा वो सिर्फ आपकी रोशनी है। सच बोल रहा हूं, बता देना अपने मम्मी पापा को कि मेरे santosh sir ने बोला है, और जो मैं बोल रहा हूं बिल्कुल फैक्ट बोल रहा हूं, बिल्कुल दावे के साथ। ये देखो एक दो तीन, उनको शायद नहीं पता कि आपके अंदर में कितनी सारी शक्तियां हैं, आप क्या-क्या करने वाले हो, लेकिन आपके santosh sir को पता ये बात। जी हाँ, आइए मैं आपको दिखाऊं। ये लिख दिया मेरे बच्चे। अब मुझे बताओ मैं यहाँ पे क्या करने वाला हूं। हम करने वाले हैं to interest on capital. Sir आप हमें इतना फुला देते हो, कहीं हम मान लो कोई पीट पाट दिया हमें तो क्या करेंगे? कैसे पीट पाट देगा? शक्तियां हैं, अरे मारपीट करने वाली शक्तियां नहीं है, कॉमर्स अकाउंट्स की शक्तियां आ चुकी है आपके अंदर में। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, अब हम एक्स वाई को देते हैं तो एक्स का इंटरेस्ट हम एक्स के कैपिटल में जाके ऐड कर देते हैं और वाई का इंटरेस्ट हम वाई के कैपिटल में जाके ऐड कर देते हैं। मुझे बताओ कितना कितना अमाउंट हो जाएगा वो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, जो कि ट्वेल्व परसेंट कहता है कि पर एनम है। तो सिक्स लैक्स का ट्वेल्व परसेंट।
72,000 और 2 लैक्स का 12% 24,000, दोनों मिला के अमाउंट कितना हो गया तो 96,000। लीजिए हमारा इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हो गया। इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स मेरे बच्चे फर्म आपसे लेती है, आपसे चार्ज करती है, तो फर्म का इनकम बढ़ेगा। Interest on drawings, interest on drawings firm किससे लेगी, एक्स से भी लेगी, वाई से भी, और उनके कैपिटल से जाके वो अमाउंट माइनस कर देती है। X is capital, Y is capital, X and Y is capital आपका। बताओ इनका ड्रॉइंग्स कितना है, 2 लैक्स, 10% के हिसाब से फ्लैट कितना हो गया, 20,000। सर यहाँ पे अगर मान लो पर एनम होता तो फिर क्या करते, बदमाश हो आप, मैंने मना किया है ना अभी, अभी नहीं बोलने के लिए, वो केस में अलग से कराऊंगा, अभी जितना बोल रहा हूँ उतना समझो आप। 1 लाख का 10% कितना हो जाएगा सर, 10,000, तो 20 और 10 मिलके अमाउंट बाहर कितना हो गया, 30,000 का अमाउंट आपका। ये भी काम पूरा हो गया। हमने इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, हमने इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स की एंट्री कर दी। लोन तो मेरे बच्चे पहले माइनस कर दिया। आओ ना हम कमीशन देते हैं एक्स को, तो टू कमीशन, टू कमीशन, और इसके अंदर में हम यहाँ पे क्या करेंगे, लिख देंगे excess capital account, excess capital. बताओ कमीशन कितना मिल रहा है इनको आपका, 50,000 का अमाउंट, तो हमने 50,000 की यहाँ पे एंट्री कर दी। फिर अब आ गया जिसको मुझे समझाना था, रिजर्व में जो अमाउंट ट्रांसफर कर रहे हैं to general reserve, to general reserve. बहुत ध्यान से मेरी बात अब सुनेंगे क्योंकि एग्जाम में अक्सर मेरे बच्चे रिजर्व को ट्रांसफर करने का क्वेश्चन आता है अलग से भी, और आपका फुल फ्लेज क्वेश्चन के साथ भी, जैसे ये क्वेश्चन हमने दिया हुआ है। बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं वर्ड में, आपको नहीं होना है। सुनिए मेरी बात, रिजर्व में अमाउंट ट्रांसफर करने की बात कर रहा हूँ। क्वेश्चन में कहता है कि 10% of net profit transfer to general reserve. आपका जनरल रिजर्व में नेट प्रॉफिट का 10%, क्या मतलब होता है नेट प्रॉफिट का, मैं आपको लिखा दूंगा अभी आगे, थोड़ा सा सब्र करो। नेट प्रॉफिट का मतलब होता है मेरे बच्चे, the amount which we have transferred from profit loss account to profit loss appropriation account, profit loss to profit loss appropriation account, the amount which we have transferred from profit loss account to profit loss appropriation account, इसका मतलब होता है। तो मुझे बताओ प्रॉफिट लॉस से प्रॉफिट लॉस अप्रोप्रिएशन में कितना ट्रांसफर किया है, 6,97,500। मत कहना 7 लाख रुपीज, गलत हो जाएगा, इससे नहीं। आप देखना जो अमाउंट आपने यहां लिखा हुआ है, तो रिजर्व में जो अमाउंट ट्रांसफर करोगे बच्चे 6,97,500 पे, और कितना परसेंट कह रहा है उसका, 10% है ना। ये परसेंटेज अमाउंट देगा तो, तो ठीक है, परसेंटेज तो किस पे वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो 69,750 का अमाउंट हमने क्या क्या ट्रांसफर कर दिया। इसके बाद कुछ बचा क्या? नहीं सर, इसके बाद कुछ भी नहीं बचा। तो आप अब करेंगे क्या, to balance, balance Balance profit, profit transferred to, transfer to, बताइए क्या हो जाएगा, एक्सेस कैपिटल अकाउंट और दूसरा आपका वाइज कैपिटल अकाउंट, है ना। तो क्या ये ट्रांसफरिंग के एंट्री कर लोगे, क्योंकि मुझे रिजर्व में ट्रांसफर करने वाली बात बतानी थी। सर करा दो ना सर, लो फिर मैं पूरा करा देता हूँ। कैलकुलेटर मेरे पास है बट आप कैलकुलेटर यूज नहीं करना। Six lakh ninety seven, sorry, six lakh ninety seven thousand five hundred plus आपका थर्टी थाउजेंड, तो ये आ गया seven lakh twenty seven thousand and five hundred का amount, seven lakh twenty seven thousand and five hundred का अमाउंट। आओ ना इसमें से माइनस करते हैं, एक आपका नाइन्टी सिक्स, एक आपका फिफ्टी और एक आपका सिक्सटी नाइन सेवन फिफ्टी का अमाउंट। तो ये आ गया five lakh eleven thousand seven fifty का अमाउंट। इस फाइव इलेवन सेवन फिफ्टी को मेरे बच्चे टू इस टू थ्री में डिवाइड करना है, तो इसको फाइव से डिवाइड कीजिए एंड टू से मल्टीप्लाई कीजिए। इनके आगे में आ जाएगा two lakh four thousand seven hundred का अमाउंट और इनके आगे आ जाएगा फाइव इलेवन सेवन फिफ्टी का जब हमने किया थ्री बाई फाइव, तो ये आ गया three lakh seven thousand and fifty rupees का अमाउंट। ये लीजिए, काम पूरा हो गया, प्रॉफिट निकल के आ गया, काम पूरा। सर आपने इसमें नया क्या कराया सर? कुछ नया थोड़ा ही है, ये तो सब हम जानते हैं। हाँ मेरे बच्चे, you know now everything. बस मैं, मैं आपको यहाँ पे नोट नंबर वन लिखाना चाहता हूँ। नोट नंबर वन लिखेंगे यहाँ पे, या नोट नंबर वन भी नहीं लिखाऊंगा, पहले आप यहाँ पे कॉपी कर लीजिए। यहाँ तक हो गया आपका कॉपी, एक बार देख लो, अगर पूरा आंसर आ जाए तो जो हमने किया था, मिटाया था। आजा दोस्त, आजा दोस्त, आजा दोस्त, नहीं आया, आजा दोस्त, आजा। क्या है, मिटे जा रहा बदमाश, चलो छोड़ दो, वो बदमाश है। तो समझ गए ना। अब आइए जरा मैं आपको दिखाता हूँ, कुछ नोट लिखाता हूँ। लिखेंगे यहाँ पे important note, note for computation of, for computation of general reserve, uh, computation of amount transfer to, amount transfer to, amount transferred to general reserve, general reserve. मेरे बच्चे यहाँ पे आपका क्या होगा, लिखेंगे यहाँ पे, लिखेंगे यहाँ पे computation of, computation of amount, amount of general reserve, general reserve may be based on, may be based on number A, Percentage of net profit, percentage of net profit लिखेंगे, परसेंटेज ऑफ नेट प्रॉफिट। अब इसका मतलब क्या लिखेंगे इसी के आगे, इट मीन्स, मैं कलर चेंज कर लूं, it means, it means percentage will be, will be applied, applied on amount, amount of net profit, amount of net profit transferred, transferred from, from profit and loss account to profit and loss appropriation account, appropriation account. बस आप समझ गए होंगे कि जब भी कहेगा कि भैया रिजर्व में जो पैसा ट्रांसफर करना है वो आपका 5% ऑफ आपका नेट प्रॉफिट है, 10% ऑफ नेट प्रॉफिट है, तो आप समझ लेना कि जब भी वो कहता है कि नेट प्रॉफिट है, इसका मतलब कि वो क्या करना चाहता है जी, वो चाहता है कि आप क्या करोगे कि जितना आपका वो प्रॉफिट है, जो प्रॉफिट लॉस है, प्रॉफिट लॉस अप्रोप्रिएशन में आया, उस पर हम परसेंट निकालेंगे, ठीक है ना। और मैं यहाँ पे मैं सॉल्यूशन भी करना, अ, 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 स्टार्ट करूंगा। देयरफॉर लिखिए, therefore general reserve, general reserve, reserve in example number, example number कौन सा एग्जाम्पल था नंबर आपका पिछला वाला एग्जाम्पल कौन सा था, 9। तो general reserve in example number 9 will be, will be क्या जी, हमने बोला कि 10% ऑफ कितना, 6,97,500। फिर वहां करा चुके तो लिखो तो बदमाश, 69,750 का अमाउंट जो मैंने आपको करके दिखाया है ना, इसकी कॉपी कीजिए आप। तो ये पहला केस यानी कि केस ए, जो पॉइंट नंबर ए है, जो बोलेगा कि परसेंटेज ऑफ नेट प्रॉफिट, तो हम कैसे निकालेंगे वो आपको मैंने बता दिया, ठीक है ना। अब लिखेंगे बी, यहाँ पे आपका बी नंबर लिखेंगे। अगर आ जाए परसेंटेज ऑफ, कह दे डिविजिबल, डिविजिबल प्रॉफिट आपका, वो कह दे परसेंटेज ऑफ आपका डिविजिबल प्रॉफिट। सर ये क्या होता है, डिविजिबल प्रॉफिट का मतलब क्या होता है, तो मेरे बच्चे लिखेंगे यहाँ पे डिविजिबल, डिविजिबल प्रॉफिट मीन्स, इसका मतलब होता है means amount of profit, Transferred from profit loss account to profit loss appropriation account, appropriation account plus, plus interest on drawings, interest on drawings, interest on drawings, आगे ब्रैकेट में इफ एनी, अगर उस क्वेश्चन में कोई इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स है तो उसको हम प्लस करेंगे और माइनस करेंगे, माइनस करेंगे, this is sign of minus, आपका माइनस करेंगे all appropriation, all appropriation of profit, of profit, आगे ब्रैकेट में except, except profit sharing ratio, profit sharing ratio. मतलब सर लिख लो पहले आपको यहाँ पे, अगर मेरे बच्चे आ जाए परसेंटेज ऑफ डिविजिबल प्रॉफिट, तो डिविजिबल प्रॉफिट का मतलब होता है वो प्रॉफिट जो हमने प्रॉफिट लॉस से प्रॉफिट लॉस एप्रोप्रिएशन में ट्रांसफर किया, मतलब ये अमाउंट, एक तो ये हो जाएगा। प्लस अगर कोई हमने इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स, अगर कोई इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स हमने चार्ज किया है, तो जैसे इसमें है तो इसमें क्या करेंगे, इसको ऐड करेंगे और सारे अप्रोप्रिएशन आप माइनस करेंगे, एक दो दो, ये है ना अप्रोप्रिएशन माइनस करेंगे, एक्सेप्ट ये, ये नहीं, क्योंकि रिजर्व में ट्रांसफर करने के बाद ये आपका होता है, तो अभी तो हम पता नहीं है, तो हम क्या करेंगे उन दोनों को ऐड करेंगे, इस दोनों को माइनस करेंगे आपका, ठीक है ना। तो उस केस में देखिए अब हम क्या करेंगे, आ, मैं बार बार चेंज नहीं करना चाहता, ये आपके पास ऑलरेडी है, तो मैं इसका ना स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ और मैं अगले पेज पे आपको दिखाता हूँ। तो अब हम क्या करेंगे जी, अगर हमें क्वेश्चन ऐसा कह दे तो आइए जरा लिखिए यहाँ पे divisible profit, divisible profit, profit in example 9, पिछले क्वेश्चन में नाइन्थ एग्जाम्पल में क्या हो जाएगा जी, तो एक तो आपका 6,97,500 जो प्रॉफिट आया था वो, प्लस आप इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स का 30,000 का अमाउंट ऐड कीजिए और माइनस कीजिए क्या जी, एक तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल यानी कि 96,000 और माइनस कीजिए आपका क्या कमीशन यानी कि 50,000। सर जो रिजर्व में अमाउंट ट्रांसफर या किया वो भी माइनस करेंगे, वो भी तो अप्रोप्रिएशन है। अरे बदमाश, वो अभी तो उसी का तो निकालने कि रिजर्व का अमाउंट कितना हो, ये अगला क्वेश्चन हो गया। मान लो इसी क्वेश्चन में आप कह रहा है कि रिजर्व का जो अमाउंट आपका होगा वो 10% ऑफ डिविजिबल प्रॉफिट, यहाँ नेट प्रॉफिट नहीं डिविजिबल प्रॉफिट, तो हमें डिविजिबल प्रॉफिट जानना होगा ना, उसका 10% निकालेंगे तो हमें तो ये पता ही नहीं अभी आपका। तो हम देखो डिविजिबल का मतलब क्या, इन दोनों को ऐड करना और जितने भी यहाँ पे और खर्चे, interest on capital, commission, partners को कुछ सैलरी दिया है, कुछ भी दिया, उसको माइनस करेंगे आप आपका, है ना। तो आपका ये सब माइनस किया, बताइए अमाउंट कितना निकल के आ गया, ये अमाउंट कितना आ गया, तो हमारा 6,97,500 प्लस 30,000 माइनस आपका 96,000 और माइनस आपका 50,000। ये अमाउंट आ गया बच्चे five lakh eighty one thousand and five hundred rupees का अमाउंट आपका ये निकल के आ गया। तो आपका जो रिजर्व में होगा अमाउंट, जनरल रिजर्व का अमाउंट क्या होगा जी, लिखिए यहाँ पे जनरल रिजर्व ये हो जाएगा आपका five lakh eighty one thousand five hundred का आप क्या करेंगे 10% निकालेंगे, 10%, और ये आ जाएगा 58,150। अगर क्वेश्चन कहता है कि रिजर्व में जो अमाउंट ट्रांसफर किया जाएगा that will be 10% of divisible profit, तो इस तरीके से काम करेंगे। जल्दी से कॉपी कीजिए, इसके आगे फिर मैं कंटिन्यू करता हूँ, प्लीज कॉपी करेंगे। चलो अब मेरे बच्चे हमारे पास क्या हुआ कि ए और बी दो बातें बनेंगे। डिविजिबल प्रॉफिट का मतलब मैंने बता दिया। एक और भी केस बनता है आपका केस नंबर 3, मैं इसको मिटा देता हूँ ऊपर में, ठीक है ना, ऊपर में मिटा देता हूँ ताकि क्लियरिटी आपके पास रहे तीनों एक साथ। लिखेंगे आप यहाँ पे थर्ड केस में ए बी एंड सी कहता है कि जो जनरल रिजर्व होगा that will be percentage of net, net distributable, net distributable profit. वो कह देगा नेट डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट आपका, या फिर कह दे मेरे बच्चे नेट डिविजिबल प्रॉफिट, नेट लगा दे यहाँ पे नेट डिविजिबल प्रॉफिट, या फिर वो कह दे आपका यहाँ पे ऑफ, ऑफ डिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट। ओहो हो हो हो, कह दे कि वो परसेंटेज ऑफ डिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट, क्या लिखा हमने डिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट। यहां पे क्या था डिविजिबल प्रॉफिट था, यहां डिविजिबल था, यहां पे डिविजिबल के पहले या तो नेट लगा दे, या कह दे मेरे बच्चे नेट डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट, या कह दे सिंपली डिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट। जो प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट हुआ है उस पर अगर परसेंटेज बता दे तो फिर क्या करेंगे। मैं काम करता हूं, मैं काम करता हूं जो क्वेश्चन का सॉल्यूशन हमने पीछे किया था ना, मैं उसी सॉल्यूशन को यहाँ पे लेकर आता हूँ, मैं उसी सॉल्यूशन को, और मैं अगर आप मुझे अगर आप बोले तो मैं इसको मिटाकर मैं यहाँ पे दोबारा उस सॉल्यूशन को कर लूँ आपका दोबारा, दोबारा। तो दोबारा मैं एक काम कीजिए, आप यहाँ पे मेरे साथ सॉल्यूशन कीजिए फटाफट, कोई बात नहीं, थोड़ा 5 मिनट लगेगा लेकिन पूरी क्लियरिटी आपका आएगा। आप बनाएंगे profit and loss appropriation account, आप बनाओ ना यहाँ पे, आपको अच्छा लगेगा। और फटाफट फटाफट शॉर्ट में लिखेंगे हम लोग यहाँ पे। इस प्रॉफिट लॉस में आपका by net profit, net profit जो आपका आया था वो कितना आया था जी हमारा 6,97,500। सर उसी में समझा दो ना, लिखो ना बदमाश पहले। इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स अमाउंट बताइए, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स टोटल कितना था आपका, दोनों का इकट्ठा, दोनों का इकट्ठा वाला बता दीजिए, 30,000 का अमाउंट आपका।
इस साइड बताइए आपका interest on capital to interest on capital, short में लिख रहा हूं, ये कितना अमाउंट था जी हमारा, 96,000 का अमाउंट दोनों का मिला के आपका, ठीक है। एंड टू आपका यहाँ पे कमीशन, कमीशन जरा बताओ जो पार्टनर्स को हम दे रहे थे उसका अमाउंट कितना था यहाँ पे आपका, कमीशन कितना था हमारा, it was आपका 50,000 है ना, जो हमने एक्स को दिया था, ठीक है। अब हमें यहाँ पे क्या करना है, जनरल रिजर्व में जो अमाउंट ट्रांसफर करना है उसको पता करना है जनरल रिजर्व में आपका, तो वो आपको अब देखो हम कैसे पता करेंगे, ध्यान दीजिए अब यहाँ पे बहुत ध्यान से मेरी बात सुनना, 5 मिनट समझ में आ जाएगा। मेरे बच्चे आप मुझे बताइए, यहाँ पे पहले यहाँ पे मैं वर्किंग नोट्स में दिखा रहा हूँ, वर्किंग नोट्स में कंप्यूटेशन ऑफ, लिखिए मेरे साथ, computation of of amount of, लिखिए मेरे साथ, अमाउंट ऑफ जनरल रिजर्व, जो हमारा जनरल रिजर्व होगा उसका अमाउंट कितना होगा, मैं वो आपको निकालना सिखा रहा हूँ, कैसे निकाला जाता है, कैसे निकाला जाता है। देखो आप मुझे जल्दी से बता दीजिए कि आप क्या इसमें जो डिविजिबल प्रॉफिट है आप वो निकाल सकते हो, total divisible profit, total divisible profit बताइए कितना निकल के आ रहा है, डिविजिबल प्रॉफिट टोटल आपका। तो सर वो कैसे निकलेगा, बताया था ना, डिविजिबल प्रॉफिट तो आपको आता है जी, कैसे निकलता है, इसमें ये ऐड कीजिए, इन दोनों को माइनस कीजिए, तो अमाउंट कितना आया था, 5 लाख, ये आया था 5,81,500 का अमाउंट, है ना बच्चे। हमें ध्यान रखना कि जो जनरल रिजर्व निकालना है, general reserve is equal to जो हमें निकालना है आपका रिजर्व इज इक्वल टू कितना परसेंट है, 10%, 10%, 10% किसका, ऑफ, ऑफ वो कहता है कि नेट डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट, है ना बच्चे, वो कहता है कि नेट डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट आपका, या कह दे कि आपका नेट डिविजिबल प्रॉफिट, या कह दे डिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट, तीनों का मीनिंग सेम होता है। डिस्ट्रीब्यूटेड का मतलब कि जो डिस्ट्रीब्यूट हो गया पार्टनर्स के बीच में इन देयर प्रॉफिट रेशियो, मतलब कि हम लोग क्या करेंगे कि आपने जनरल रिजर्व निकालना किसका जी, 10% ऑफ एक तो total divisible profit, total divisible profit, divisible profit जो आपने निकाल लिया आसानी से मेरे बच्चे, इसमें भी आप क्या करो, जनरल रिजर्व का जो अमाउंट निकल के आएगा, जनरल रिजर्व का जो अमाउंट निकल के आएगा उसको इसमें से माइनस कीजिए, उसको माइनस कीजिए और फिर उसका 10% निकालिए। दोबारा समझेंगे, दोबारा कंफ्यूजन नहीं, बहुत 2 मिनट में समझ में आ जाएगा, बट आपको प्रॉपर समझना पड़ेगा। अगर कहता कि रिजर्व आपका 10% ऑफ डिविजिबल प्रॉफिट है, तब तो डिविजिबल आपको पता है जी कि इन इनमें इसको ऐड करो, इसको माइनस करो, निकल के आ जाएगा डिविजिबल प्रॉफिट आपका। तो डिविजिबल प्रॉफिट जो होगा उसका 10% निकालेंगे। लेकिन मेरे बच्चे अगर कहता है कि 10% ऑफ नेट डिस्ट्रीब्यूटेबल या नेट डिविजिबल या डिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट, इसका मतलब होता है कि इसमें इसको ऐड करो, इसको माइनस करो, इसको माइनस करो, इसको भी माइनस करो, और फिर जो आएगा ना अमाउंट, फिर जो अमाउंट आएगा उस पर रिजर्व निकालो। लेकिन यार इसको, इसको जो कह रहा हूँ माइनस करने के लिए, ये तो हमें अमाउंट ही नहीं पता, हम कितना माइनस करें। यहाँ पे जो रिजर्व का अमाउंट यहाँ पे आपका है वो कितना मैं, कितना मैं लिखूँ, क्योंकि मेरे बच्चे ये कहता है कि 10% ऑफ टोटल डिविजिबल, ये तो ठीक है, इसमें ये ऐड करो, ये करो, इसको भी माइनस करो। अरे जो हमें पता नहीं हम उसको माइनस कैसे करें, बस वही तो छोटा सा बात है। तो मैं आपको दिखाता हूँ इसको कैसे सॉल्व किया जाता है। It's very simple. इसमें क्या करना है मेरे बच्चे, इसमें क्या करना है कि आप पहले जब भी टेन रिजर्व कहेगा कि आपका, अ, अमाउंट ऑफ, अ, जनरल रिजर्व बेस्ड ऑन, लिख दूं यहाँ पे ताकि एक बार और याद हो जाएगा, बेस्ड ऑन किस पे जी, डिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट कह दे। डिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट का मतलब होता है जो प्रॉफिट पार्टनर्स के बीच में हमने डिस्ट्रीब्यूट किया इन देयर प्रॉफिट रेशियो, या फिर कह दे net distributable profit, net distributable profit कह दे आपका डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट, या कह दे आपका क्या जी, net divisible profit, net divisible profit आपका, नेट डिविजिबल, नेट लगा दे, मतलब वहां पे नेट लगा दे, है ना, नेट लगा दे। तो उस केस में हम क्या करेंगे, जो डिविजिबल प्रॉफिट है उसमें से जनरल रिजर्व का अमाउंट भी माइनस कीजिए जो अभी आपको नहीं पता, और फिर उसका 10% निकालिए। अब हम क्या करेंगे, वेरी सिंपल, आपको क्या करना है, ये जो निकाल लो वो भी माइनस करना है ना, तो इसको क्या कीजिए, एक्स मान लीजिए, एज्यूम कि आपका ये एक्स है, बस सॉल्व हो गया। टेन बाई हंड्रेड ऑफ यानी कि मल्टीप्लाई टोटल जो डिविजिबल प्रॉफिट आप निकाल चुके हो five lakh eighty one five hundred, ये तो आराम से निकल जाएगा ना, इसको ऐड करो, इसको माइनस करो, अब ये भी माइनस करना है, तो हमने क्या किया, उसकी वैल्यू कितनी मानी है एक्स, हम एक्स को माइनस कर देंगे। लो अब सॉल्व कर लो, तो एक जीरो से एक जीरो कट गया, टेन इंटू वन आपका टेन एक्स हो गया। पढ़ा ना आपने बचपन में छोटा छोटा mathematics, किधर जाएगा तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, और यहाँ क्या बच गया आपका, अब ये खत्म, तो five lakh eighty one thousand five hundred और माइनस आपका एक्स, तो माइनस एक्स जब इधर आएगा तो प्लस एक्स हो जाएगा, तो टेन एक्स और प्लस एक्स यानी कि eleven x is equal to five lakh eighty one thousand five hundred. और मुझे बताइए फिर एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, तो यहाँ लिख देता हूँ x is equal to five lakh eighty one thousand five hundred और डिवाइड बाई क्या करेंगे जी, एक्स इलेवन से हम डिवाइड कर देंगे, तो बताओ कितना निकल के आ गया, five lakh eighty one thousand five hundred divide by eleven, ये आ गया मेरे बच्चे आंसर में आपका, अ, fifty two thousand eight hundred and sixty four rounding up में आंसर आ रहा fifty two thousand eight hundred sixty three point six three. तो पॉइंट के बाद फाइव या उससे ज़्यादा होता है तो हम आगे बढ़ जाते हैं एक रुपये, एंड पॉइंट फाइव से कम होता है तो पीछे चले जाते हैं, तो ज़्यादा है ना तो हमने क्या किया आगे कर लिया, ये हमारा निकल के आ गया जनरल रिजर्व। इस तरीके से आपका ये अमाउंट निकल के आएगा। तो फिर बच्चे एग्जाम में रिजर्व में जब भी अमाउंट ट्रांसफर करने का होगा चार केसेज बनेंगे। पहले केस में रिजर्व का अमाउंट बता देगा जैसे हमने पहली क्लास में किया था, कोई दिक्कत नहीं।
दूसरे केस में रिजर्व का परसेंटेज दिया रहेगा और नेट प्रॉफिट, उसका मतलब समझ में आ गया। डिविजिबल प्रॉफिट, उसका भी मतलब समझ में आ गया। नेट डिविजिबल, नेट डिस्ट्रीब्यूटेबल या कह दे आपका क्या डिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट, तीनों में से किसी पे तो भी मतलब समझ में आ गया। ये जो काम किया ये भी ठीक है। मैं इसका ना एक शॉर्टकट तरीका भी आपको अभी आगे दूंगा, एक शॉर्टकट फटाफट निकालने का। अगर आप एक पे अगर काम नहीं करना चाहते हो तो एक शॉर्टकट तरीका है, बट अभी आप सब्र कीजिए, थोड़ा समय दीजिए, उसका समय आएगा, उसका भी समय आएगा, उसका भी समय आएगा। फिलहाल तो हम लोग कॉन्सेप्ट पे काम कर रहे हैं। तो मेरे बच्चे आज की क्लास को मैं अब एंड करूंगा। आज की क्लास में हमने आज जो टारगेट रखा था वो चारों टॉपिक्स हमने एंड किया और हमने बहुत बेहतर तरीके से चारों चीज़ों को समझा। आज आए काम जरूर करेंगे कि पीछे के जो चार क्लासेज अभी तक हमारी गुजरी टोटल, इन क्लासेज में चार या तीन, तीन क्लासेज, तीन क्लासेज, इन तीन क्लासेज का पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट अच्छी तरीके से रिवाइज करके आप रखेंगे, तभी आगे बात बनेगी मेरे बच्चे, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसके आगे अगली क्लास में कंटिन्यू करेंगे। आज तक का, अभी तक का पूरा रिवीजन करके ही अगली क्लास में आएंगे। अभी कोई बुक किसी चीज़ को भी टच नहीं करना है, बस करते चलिए, आपका कोर्स अपने आप खत्म होते चला जा रहा है। ऑल द बेस्ट बच्चे, थैंक यू, थैंक यू जी, थैंक यू, थैंक यू बच्चों।